हेलो नमस्कार दोस्तों, आपके अपने astrology चैनल लक्ष्मी सूत्रम एस्ट्रो में मैं डॉक्टर महेश जोशी आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। ये वीडियो बेसिकली आचार्य के स्टूडेंट्स के लिए है या जो Longevity या आयु से रिलेटेड रिसर्च कर रहे हैं उन लोगों के लिए है। astrology के अंदर अलग-अलग तरीके की आयु निकाली जाती है। कौन-कौन सी आयु होती है उसके लिए आप मेरी Longevity या आयु प्लेलिस्ट में जाकर सभी वीडियोस को देख सकते हो। Nisarga Ayu का वहां पर कोई वीडियो था नहीं, तो मेरे पास रिक्वेस्ट आ रही थी तो मैंने आज ये वीडियो लेकर मैं आया हूं आपके सामने। इसको आप आराम से देखिए, एक बार में आपको समझ में आ जाएगा। अलग-अलग तरह की आयु अलग-अलग केस में निकाली जाती है। कुंडली के अंदर तीन लग्न सबसे इंपॉर्टेंट होती हैं, एक तो लग्न, एक चंद्र लग्न और एक सूर्य लग्न। जिस नेटिव की सूर्य स्ट्रोंग होता है तो उसकी सूर्य लग्न स्ट्रोंग हो जाती है, उसके लिए हम पिंडायु कैलकुलेट करते हैं। जिस नेटिव की लग्न स्ट्रोंग होती है उसके लिए हम अंशा आयु या जिसे अंश आयु बोलते हैं वो कैलकुलेट करते हैं। और जिसका भी चंद्रमा सबसे स्ट्रोंग होता है कुंडली के अंदर उसके लिए हम Nisarga Ayu कैलकुलेट करते हैं। जैसा आपने मेरा प्रीवियस वीडियो देखा होगा पिंड आयु का, जो मैंने अभी थोड़े दिन पहले ही लॉन्च किया था, तो पिंड आयु के अंदर अलग-अलग ग्रह अलग-अलग ईयर टोटल वो जब अपने डीप एक्सोल्टेशन या परम उच्चांश पे होते हैं तो certain number of year contribute करते हैं आयु के अंदर। इसी तरीके से Nisarga Ayu में भी जो परम उच्चांश पर जब ग्रह होते हैं तो वो अलग-अलग आयु कंट्रीब्यूट करते हैं, और वो कौन सा ग्रह कौन सी आयु कंट्रीब्यूट करता है वो यहाँ पे मैंने लिस्ट दी हुई है। सूर्य 20 ईयर कंट्रीब्यूट करता है जब परम उच्चांश में है, मून 1 ईयर करता है, मार्स मीन्स मंगल 2 साल करता है, मरकरी 9 इयर्स कंट्रीब्यूट करता है, जुपिटर 8 इयर्स, वीनस 20 इयर्स और सैटर्न 50 इयर्स कंट्रीब्यूट करता है। ये परम उच्चांश में। परम नीचांश में जब चले जाते हैं जिसको बोलते हैं डीप डेबिलिटेशन, तो ये जो कंट्रीब्यूशन है ये ऑफ हो जाता है। जैसे परम नीचांश पे सन 10 ईयर करेगा, मून 6 मंथ करेगा, मार्स 1 ईयर करेगा, तो जो भी परम उच्चांश में कर रहे हैं परम नीचांश में जाने पर उससे हाफ हो जाता है। जैसे सूर्य 10 डिग्री पर है मेष राशि में तो उच्च का है तो 20 ईयर कंट्रीब्यूट करेगा, अब वहां से चलना शुरू हुआ तुला राशि में 10 डिग्री पर वो नीच का हो जाता है, तो उस जो आयु कंट्रीब्यूट करेगा 10 साल हो जाएगी। तो परम उच्चांश से जैसे जैसे दूर जाता जाएगा और आयु कंट्रीब्यूशन कम होता जाएगा। तो कितने डिग्री पे है उसके बेसिस पर हम डिसाइड करेंगे कि वो Nisarga Ayu में कितना कंट्रीब्यूशन कर रहा है। तो मैं अब आपको एक टेबल से बताऊंगा कि हम कैसे कैलकुलेट करते हैं Nisarga Ayu के लिए। ये टेबल है, इसी में मैंने सब कुछ एक्सप्लेन किया है, आप इसे धैर्य पेशेंस के साथ देखें और ये टेबल बना लें। सबसे पहले ये मैंने मिसेज इंदिरा गांधी की कुंडली ली हुई है, मैं आपको समझा देता हूँ nisarga Ayu निकालने का तरीका। इसमें एक फर्स्ट कॉलम बनाते हैं जिसके अंदर ऑल सेवन प्लैनेट्स लिखते हैं हम। सात प्लैनेट कंट्रीब्यूट करते हैं, राहु और केतु आयु में कंट्रीब्यूट नहीं करते। अब आपको क्या करना है, आपके पास कुंडली होगी, जिस भी कुंडली की आप nisarga Ayu निकालना चाहते हैं उसमें सभी ग्रहों के लॉन्गिट्यूड या जिसे भोगांश होते हैं, भोगांश को लिख लेंगे डिग्रीज में। डिग्रीज में कैसे लिखेंगे मैं यहाँ पे समझाता हूँ। जैसे मैंने सूर्य की 214.12 डिग्री लिखी हुई है, तो जैसे वो किसी एक पर्टिकुलर राशि में होगा तो साइन में जैसे सेवन साइन में है तो सिक्स साइन पास हो चुके, उसका लॉन्गिट्यूड होगा सिक्स साइन पास, तो जो सिक्स साइन है उसको थर्टी डिग्री से मल्टीप्लाई कर दिया, वन एटी हो गया। इसके बाद जैसे ये अब मैं यहाँ पे देखता हूं तो ये आपका स्कॉर्पियो या वृश्चिक राशि में चार डिग्री से और कुछ मिनट्स पर है, तो वृश्चिक राशि में जाएंगे तो seven sign four degree and some minutes ये सन का लॉन्गिट्यूड हो गया। तो हम कैसे लिखेंगे, सेवन साइन को थर्टी से मल्टीप्लाई कर देंगे टू हंड्रेड टेन और फोर डिग्री हो गया टू हंड्रेड फोर्टीन डिग्रीज हो गया। आपको ये ध्यान रखना है जो मिनट्स हैं उसे भी सिक्सटी से डिवाइड करके डिग्रीज में कन्वर्ट करेंगे, उतना ये डेसिमल में मिनट्स आएंगी। होपफुली आपको समझ में आ गया होगा। मैंने प्रीवियस वीडियो में पिंडायु में ये कैलकुलेट करके बताया है, तो मैं उसी टेबल को मैंने लिया है डायरेक्टली, तो मैं यहाँ पर कैलकुलेट करके नहीं बता रहा हूँ, फिर भी मैंने बता दिया है। किसी भी प्लेनेट का लॉन्गिट्यूड लेना है, उसके जो साइन जितने भी हैं उन्हें थर्टी से मल्टीप्लाई करना है, डिग्री एज इट इज रखनी है, और जो मिनट्स हैं उसको सिक्सटी से डिवाइड करके फिर हम टोटल डिग्रीज में लिखेंगे, डिग्री और मिनट में नहीं लिखेंगे। जनरली लॉन्गिट्यूड होता है साइन, डिग्री और मिनट्स, तो साइन को भी डिग्री में कन्वर्ट करेंगे, डिग्री तो डिग्री है ही, और मिनट को भी डिग्री में कन्वर्ट कर लेंगे। तो सभी प्लेनेट को मैंने उनका लॉन्गिट्यूड लिख लिया है डिग्रीज में। अब आप एक टेबल में नेक्स्ट कॉलम मैंने बना रखा है जो उनके डीप एक्सोल्टेशन पॉइंट है, ये पहले से ही मालूम है। जैसे सूर्य मेष राशि में दस डिग्री पर होता है तो उसका डीप एक्सोल्टेशन पॉइंट टेन डिग्री हो गया। चंद्रमा टॉरस वृषभ राशि में तीन डिग्री पे होता है तो वृषभ राशि में तीन डिग्री का मतलब मेष राशि की थर्टी डिग्री कंप्लीट हो चुकी, वन साइन पास थ्री डिग्री हुआ है, इसलिए थर्टी थ्री हो जाएगा। इसी तरीके से मार्स, मार्स हमें मालूम है कैंसर साइन में, वो कैप्रिकॉन मकर राशि के अंदर अट्ठाईस डिग्री पे होता है, तो मकर राशि को हम लिखेंगे नाइन साइन पास ट्वेंटी एट डिग्री। तो नाइन साइन मीन्स नाइन को अपने थर्टी से मल्टीप्लाई किया, टू सेवेंटी प्लस ट्वेंटी एट टू नाइनटी एट। तो इस तरीके से हमने सबके डीप एक्सोल्टेशन की डिग्री लिख ली है, डीप एक्सोल्टेशन की। तो क्या लिखा आपने, सबका लॉन्गिट्यूड लिखा डिग्रीज में, उसको एस ए मार्क कर दिया, डीप एक्सोल्टेशन लिखा, इसको बी मार्क कर दिया। तो ये चीजें आपके पास पहले से ही होंगी। अब आपको एक चीज निकालनी है जिसको हम बोलते हैं arc of longevity, arc of longevity, आयु की आर्क।
वो होगी लॉन्गिट्यूड में से जो भोगांश है उसमें से परम उच्चांश की डिग्रीज को सब्ट्रैक्ट कर दीजिए। तो यहाँ पे मैंने 214 में से सूर्य के लिए 10 सब्ट्रैक्ट किया, ये 204.12 आ गया। सी निकाल रहा हूं, ये ए माइनस बी हो जाएगा, देखो मैंने ए माइनस बी लिखा है यहाँ पर। फिर मून के 275.62 इसका भोगांश था, उसमें से 33 सब्ट्रैक्ट किया तो 242.62 आ गया। फिर अब ध्यान रखिएगा नेक्स्ट मार्स, मार्स का जो लॉन्गिट्यूड था वो 136.37 था, मगर इसका परम उच्चांश 298 है। यदि किसी प्लेनेट का लॉन्गिट्यूड उसके परम उच्चांश से कम है तो आप इसमें से ये तो सब्ट्रैक्ट हो नहीं सकता, तब हम क्या करेंगे, उसमें 360 ऐड कर देंगे। ये पहली चीज है जो आपको प्रिकॉशन लेनी है। पर यदि उसका खुद का लॉन्गिट्यूड या भोगांश परम उच्चांश से कम है तो उसके अंदर 360 ऐड कर देंगे। तो मैंने यहाँ पे 360 ऐड कर दिया तो ये आपका 496.37 हो जाएगा, उसमें से 298 को सब्ट्रैक्ट कर दिया, ये आ गया। फर्दर मैं मरकरी का आता हूं, तो मरकरी का यहाँ पर है 223.25 में से 165 सब्ट्रैक्ट किया, मेरे पास 58.25 आ गया। अब क्या ध्यान रखना है कि जो ये आर्क ऑफ Longevity है ए माइनस बी निकालने पे ये 180 से कम नहीं आना चाहिए। जैसे इन तीनों केसेस में 180 से ज्यादा था, यदि 180 से कम आ रहा है जैसे इस केस में, तो उसे 360 में से सब्ट्रैक्ट करना है। इसको 360 में से सब्ट्रैक्ट करेंगे, जो आएगा उसको हम आर्क ऑफ Longevity बोलेंगे। तो दो चीजों का ध्यान रखना है बस। पहला ये ध्यान रखना है कि यदि उसका लॉन्गिट्यूड परम उच्चांश से कम है तो उसमें 360 ऐड कर देंगे लॉन्गिट्यूड में। दूसरा जो आपका आर्क ऑफ Longevity या आर्क ऑफ आयु जो आ रही है वो यदि 180 से कम आ रही है तो उसको 360 में से सब्ट्रैक्ट करेंगे, जैसे ये किया है। ऐसे ही अब ये जुपिटर का लॉन्गिट्यूड 45 डिग्री था, मगर इसका परम उच्चांश 95 होता है, तो लॉन्गिट्यूड कम था तो उसमें 360 ऐड कर दिया, तो अब ये आपका 405 आ गया, उसमें से 95 सब्ट्रैक्ट किया, ये आ गया। ऐसे ही वीनस का यहाँ पर लॉन्गिट्यूड दे रखा है 261, जबकि उसका परम उच्चांश या डीप एक्सोल्टेशन 357 होता है, तो ये कम है इसलिए इसमें 360 ऐड कर दिया। सेम केस शनि या सैटर्न का है, उसका यहाँ पे लॉन्गिट्यूड 11.78 है, मगर उसका परम उच्चांश 200 होता है, तो इसमें 360 ऐड कर लिया। और इस तरीके से हमने आर्क ऑफ Longevity कर ली है। तो दो चीजों को आपको बस ध्यान रखना है कि किसी का जो लॉन्गिट्यूड है वो परम उच्चांश या डीप एक्सोल्टेशन से कम है तो 360 ऐड कर दो, और जो आर्क ऑफ Longevity 180 से ज्यादा आनी चाहिए, यदि कम आ रही है तो उसको 360 में से सब्ट्रैक्ट कर दो। अब आयु कंट्रीब्यूशन, पिंड आयु को आपने वीडियो देखा होगा, बिल्कुल वैसा ही है। इसको आर्क ऑफ Longevity को मैंने सी लिख दिया है, उसको वो प्लेनेट जो आयु कंट्रीब्यूट कर रहा है उससे मल्टीप्लाई करके 360 से डिवाइड कर देंगे। Arc of longevity into Ayu contributed divided by 360 years उसकी एज आएगी। तो देखिए आप यदि जाएंगे पिछले उस पर मैंने बताया कि सन कितनी कंट्रीब्यूट करता है, 20 years, moon 1 year, Mars 2 year and so on. तो अब मैं निकालूंगा यहाँ पे सन की आयु निकालूंगा, तो सन की जो देखिए आर्क ऑफ Longevity है सी इंटू आयु 20 ईयर कंट्रीब्यूट करता है डिवाइडेड बाई 360। इसको कैलकुलेट कर लिया है तो ये सूर्य की आयु होगी जो ये इस नेटिव को दे रहा है। ऐसे ही अब मैं मून की निकाल लूंगा, 242.62 इसकी आर्क ऑफ Longevity थी, ये आयु कंट्रीब्यूट करता है निसर्ग आयु में 1 ईयर डिवाइडेड बाई 360। तो सिमिलर वे में मैंने सभी की आयु कैलकुलेट कर लिया है। तो ये कैलकुलेशन अब आप आसानी से निकाल सकते हो, ये आप कैलकुलेटर कंप्यूटर जो भी यूज करना चाहे उससे निकाल लीजिए। अब इन सभी आयुओं को मैंने ऐड कर दिया और टोटल मेरे पास आ गई 79.9456। ये निसर्ग आयु आ गई बिफोर एनी हरण। निसर्ग आयु के अंदर भी हरण होता है, बिल्कुल वही मेथड यूज करना है जो पिंड आयु में यूज किया है। अंशा आयु में हरण और भरण दो चीजें होती हैं, उसका मेथड बिल्कुल अलग है, मगर निसर्ग आयु का मेथड बिल्कुल डिफरेंट है। तो इसमें भी हरण होता है। हरण के रूल मैं यहाँ पर अब डिस्कस नहीं करूंगा, आप मेरा पिंडायु का वीडियो जाकर देख लें, उसमें मैंने सभी हरण के रूल एक्सप्लेन किए हैं डिटेल में। तो यहाँ पर मैं केवल हरण करके दिखाऊंगा इस कुंडली के लिए। हरण के रूल में अप्लाई यहाँ पर बताऊंगा नहीं, क्योंकि आपको हरण के रूल देखने हैं तो आप पिंडायु के वीडियो का सेकंड पार्ट देख लो। मतलब एक ही वीडियो है, उसके शुरू में मैंने पिंडायु निकालना बताया है, वो बिल्कुल ऐसा ही है मेथड जैसा अभी आपको ये दिखाई दे रहा है, एग्जैक्टली सेम मेथड है वो भी। ये केवल ये आयु बदल जाती है और कोई डिफरेंस नहीं है उसमें। अलग अलग प्लेनेट अलग आयु कंट्रीब्यूट करते हैं। अब मैं यहाँ पे हरण करके दिखाऊंगा, तो ये हरण इन निसर्ग आयु, तो आपको मालूम है ये सभी प्लैनेट्स के जो एज कंट्रीब्यूट कर रहे थे, जो मैंने पिछली पेज पे कैलकुलेट किया था आपके सामने, उन सभी आयु को यहाँ पर लिख दिया ईयर्स में। सभी प्लेनेट लिखे हैं, वो जितना आयु कंट्रीब्यूट कर रहे हैं वो लिख दिया कि सन इतना कर रहा है, मून इतना कर रहा है, जो हमने पिछले पेज पे जो आयु ये निकाली थी एंड वाले उसमें उन सभी को लिख दिया है। कहीं पे आपको कोई कैलकुलेशन मिस्टेक नजर आए तो आप अपना आप करेक्ट कर लेना। मैंने यहाँ पे कोशिश की है मगर कई बार मिस्टेक हो भी सकती है। तो सबसे पहले हम करेंगे चक्रपथ हरण। यहाँ पे सीक्वेंशियल हरण होता है। सीक्वेंशियल हरण का मतलब बता देता हूँ, चक्रपथ हरण कर देंगे, जितना हरण होगा वो एज निकाल देंगे, वो नेट एज बचेगी इसके बाद। जब अस्तंगत हरण करना है तो जो बची एज में से करना है, ना कि ओरिजिनल एज का। तो ये एज बदलती जाएगी जैसे जैसे हम करते जाएंगे। समझाता हूं इसका मतलब क्या है। चंद्रमा, ये मैंने यहाँ पर कुंडली ली हुई है, आप देख लीजिएगा मिसेस इंदिरा गांधी की। तो चंद्रमा यहाँ पे एक्चुअली है सातवें भाव में और जुपिटर है यहाँ पे ग्यारहवें भाव में। तो चक्रपथ हरण केवल उन्हीं ग्रहों का हो जाता है जो कि 7 से 12 भाव में होते हैं। ये दोनों Longevity या आयु के हिसाब से शुभ ग्रह माने जाते हैं। चंद्रमा और बुध को भी शुभ ग्रह माना जाता है, अशुभ नहीं माना जाता। तो शुभ ग्रहों के केस में क्या होता है कि जो 12वें भाव में है उसका हरण होता है वन बाई टू हाफ, और ग्यारहवें भाव का हरण होता है एक बटा चार, वन बाई फोर। ऐसे ही सातवें भाव का हरण होता है एक बटा बारह, तो यहाँ पर वन बाई ट्वेल्व। तो यहाँ पे देखिए मैं हरण करूंगा, मून सातवें भाव में अभी मैंने आपको दिखाया, तो ये जो भी आयु कंट्रीब्यूट कर रहा है उसका वन ट्वेल्थ निकालेंगे और इसमें से सब्ट्रैक्ट कर देंगे। इसको ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे, जो भी आयु कंट्रीब्यूट कर रहा है वो हरण हो गया। हरण का मतलब होता है कम करना, रिडक्शन करना। पॉइंट सिक्स सेवन फोर में को ट्वेल्व से डिवाइड करके इसमें से सब्ट्रैक्ट कर देंगे, जो भी आएगा उसे, तो आपका बच गया आयु point six one seven eight. तो चंद्रमा इतना कंट्रीब्यूट कर रहा है, बाकी किसी का चक्रपथ हरण नहीं होगा। अब जुपिटर का होगा, तो जुपिटर एक्चुअली ग्यारहवें भाव में शुभ ग्रह है, तो इसका वन फोर्थ हरण होगा। तो सिक्स पॉइंट एट एट को चार से फोर से डिवाइड करेंगे, जो भी आएगा उसको सिक्स पॉइंट एट एट में से सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो ये फाइव पॉइंट वन सिक्स आ गया, ये चक्रपथ हरण इसका हो गया, बाकी किसी का होना नहीं है। अब अस्तंगत हरण के रूल्स मैं ऑलरेडी बता ही चुका हूं। तो अस्त कौन हो रहा है यहाँ पर हम देखते हैं, यदि आप इंदिरा गांधी की कुंडली में यहाँ पर देखते हो तो अस्त कौन सा ग्रह हो रहा है, तो ये मरकरी है, देखिए फोर डिग्री पे है और मरकरी थर्टीन डिग्री पे है, तो मरकरी सूर्य से फोर्टीन डिग्री दूर हो तो भी अस्त हो जाता है। तो मरकरी केवल अस्त हो रहा है, तो अस्तंगत हरण मरकरी का होगा। तो मरकरी का अस्तंगत हरण कर देते हैं, तो मरकरी seven point five four four age contribute कर रहा है, तो इसकी आधी एज कम कर देंगे हम। इसको टू से डिवाइड करेंगे, जो भी आएगा उसको सेवन पॉइंट फाइव फोर फोर में से सब्ट्रैक्ट कर देंगे, ये आपको अस्तंगत हरण मिल गया। नेक्स्ट आता है आपका शत्रु क्षेत्र हरण। एनिमी साइन के अंदर कोई भी प्लेनेट होता है उसका शत्रु क्षेत्र हरण होता है। तो यह शत्रु क्षेत्र में यदि इस कुंडली को देखोगे तो ये जुपिटर बैठा हुआ है और एक शनि बैठा हुआ है। यहाँ पर शनि चंद्रमा की राशि में है, शनि का शत्रु होता है चंद्रमा। जुपिटर शुक्र की राशि में है, जुपिटर का शत्रु होता है शुक्र। मगर ये जुपिटर रेट्रोग्रेड है, ध्यान रखना है कि रेट्रोग्रेड प्लेनेट या वक्री ग्रह का शत्रु क्षेत्र हरण नहीं होता। तो यहाँ पे केवल शनि का शत्रु क्षेत्र हरण होगा। तो शनि जो कंट्रीब्यूट कर रहा है शत्रु क्षेत्र हरण में वन तिहाई वन थर्ड एज उसमें से कम कर दी जाती है। तो 37.34 ये कंट्रीब्यूट कर रहा था, उसको थ्री से डिवाइड करेंगे, जो भी आएगा उसको इसमें से सब्ट्रैक्ट कर देंगे, वन थर्ड निकाल के इसमें से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये बचेगा। अब आपके पास सबकी आयु आ गई, उन्हें यहाँ पे लिख लीजिए ईयर आफ्टर हरण। सन में कोई हरण नहीं था तो एज इट इज, मून में हरण हुआ तो इसकी point six one seven eight, Mars में कोई हरण नहीं हुआ एज इट इज, मरकरी की बदल गई है, आधा हरण हो गया तो ये आ गया, जुपिटर में भी हरण हो गया इसकी फाइव पॉइंट वन सिक्स, शुक्र में कोई हरण नहीं हुआ एज इट इज, और सैटर्न में हरण हुआ ये एज इट इज. अब इन सभी को ऐड कर लीजिए, ये हो गई आयु आफ्टर हरण। आप लिख सकते हो आयु आफ्टर हरण, मैं यहाँ लिखना भूल गया हूँ, यहाँ पे आप लिख दीजिए आयु आफ्टर हरण। तो अब हमने हरण भी बता दिया। अब मैं आपको क्रूरियो क्रूरोदय हरण भी करना बताता हूँ। क्रूरोदय हरण इसके रूल्स मैं यहाँ पर डिस्कस नहीं कर रहा हूं, आप रूल्स जाकर देख लीजिएगा। क्रूरोदय हरण पर एक सेपरेट वीडियो मैंने बना रखा है, यहाँ मैं केवल nisarga Ayu में उसे अप्लाई करूंगा।
जनरली क्रूरोदय हरण हम लगाए जाते हैं जबकि लग्न में कोई भी ग्रह क्रूर बैठा हो तब लगता है वो। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, क्रूरोदय हरण निकालने का तरीका बता रहा हूं मैं। इस कुंडली के अंदर क्रूरोदय हरण निकालने के लिए हम क्या करते हैं, लग्न की जो भी डिग्री होती है उसको मिनट्स में कन्वर्ट करते हैं। पहला रूल, उसके साइन छोड़ देने, साइन से कोई मतलब नहीं है। लग्न की जो भी डिग्री है, जैसे इस कुंडली के लिए लग्न की डिग्री है 27 डिग्री 56 मिनट, ये देखिए 27 डिग्री 56 मिनट लग्न की डिग्री है, उसको साइन नहीं देखना है, ये फोर साइन में है, थ्री साइन में है, इससे कोई मतलब नहीं है। केवल डिग्री है उसको मिनट में कन्वर्ट करेंगे। मिनट में कैसे कन्वर्ट किया जाता है, डिग्री को 60 से मल्टीप्लाई कर दो और minute as it is 1676 minute हो गया। तो पहला स्टेप यह है, लग्न की डिग्रीज को मिनट्स में कन्वर्ट करेंगे क्रूरोदय हरण निकालने के लिए। अब क्रूरोदय हरण कैसे निकाला जाता है, Ayu provided by all the planets, जो आपने हरण के बाद सभी प्लैनेट्स ने जो आयु प्रोवाइड की थी उसको इस लग्न की मिनट्स में जो कन्वर्ट किया है उससे मल्टीप्लाई करेंगे और 21600 से डिवाइड कर देंगे। क्या करना है आपको, सभी प्लेनेट ने जो आयु प्रोवाइड की है, अभी देखा था हमने आयु क्या प्रोवाइड की थी सबने, 61.5577 आफ्टर हरण। तो हम क्या करेंगे, 61.557 को लग्न की जो आपने निकाली है मिनट्स में डिग्रीज उसको उससे मल्टीप्लाई करके 21600 से डिवाइड करेंगे। 21600 एक्चुअली 360 डिग्री को मिनट्स में कन्वर्ट कर रखा है। तो ये आया कहां से, 360 को मिनट्स में कन्वर्ट किया हुआ है। तो अब आपका क्या फॉर्मूला हो गया, Ayu provided by all planets after haran into degrees of ascendant in minutes divided by 21600। तो ये आपका क्रूरोदय हरण हो गया 4.7763 ईयर्स। मगर यहाँ पे आप उसके रूल पढ़ लेना, मैं रूल यहाँ पर समझा भी नहीं रहा हूं। सैटर्न है, इसको एक शुभ ग्रह देख रहा है, तो ऐसा रूल है क्रूरोदय हरण का, जब अशुभ ग्रह क्रूरोदय अशुभ ग्रह की वजह से होता है, यदि उसके साथ यदि कोई बेनिफिक बैठा हो या उसे बेनिफिक प्लेनेट एस्पेक्ट कर रहा हो तो हरण आधा हो जाता है, जो हरण लगना चाहिए उसका हाफ हो जाता है। तो अब ये शनि जिसकी वजह से हरण हो रहा था, क्रूर ग्रह जो लग्न में बैठा है उसकी वजह से हरण होता है, तो इसको यदि शुभ ग्रह देख ले तो हाफ हो जाता है। तो देखिए शुभ ग्रह देख रहा है इसलिए मैं इसको आधा कर दूंगा। Since Saturn is aspected by benefic moon, he will lose half these years. तो 4.7763 में से आधा कर दो इसका, तो 2.383 ये आपका खत्म हो जाएगा और इतना ही बचेगा आपका, मतलब इतना आप लेस कर दोगे और इतना ही बचेगा। अब आपको क्या करना है, ईयर्स आफ्टर क्रूरोदय हरण, जो एज निकाली थी 61.55 आपने हरण के बाद, उसमें से क्रूरोदय हरण के ईयर्स को 2.38 को रफली ले लिया है, सब्ट्रैक्ट कर दिया है। ये आपकी एज आ गई आफ्टर क्रूरोदय हरण 59.17 ईयर्स।
तो उम्मीद है आपको क्रूरोदय हरण भी क्लियर हो गया होगा। अब मैं लग्न आयु निकालूंगा। जो लोग एग्जाम देंगे उनकी उसमें लग्न आयु सीधा आ जाती है, तो मैं यहाँ पे मेथड एक्सप्लेन कर रहा हूँ, बड़ा ही आसान है। लग्न आयु का भी यही तरीका है। लग्न आयु आप कैसे निकालोगे कि जो लग्न की डिग्रीज हैं उसको मिनट में कन्वर्ट कर लोगे। जो अभी हमने करी थी 1676, उसको 200 से डिवाइड कर देंगे बस। एक्चुअली क्या होता है, एक चरण जो होता है किसी भी नक्षत्र का वो होता है 3 डिग्री 20 मिनट्स। उसको एक चरण को यदि आप मिनट्स में कन्वर्ट करें तो 200 मिनट आता है। ऐसा कहा जाता है कि एक नक्षत्र का एक चरण 1 आयु कंट्रीब्यूट करता है लग्न को। नक्षत्र का एक चरण 1 आयु कंट्रीब्यूट करता है लग्न को। तो लग्न की डिग्रीज को हमने मिनट में कन्वर्ट किया, उसको 200 से डिवाइड कर दिया, तो जो भी आया 8.38 ईयर्स, ये लग्न आयु होगी। इतना सिंपल है। तो मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, लग्न की डिग्रीज को मिनट में कन्वर्ट करके 200 से डिवाइड कर दीजिए, वो लग्न आयु हो जाती है। अब क्या करेंगे, टोटल आयु निकालने के लिए जो सभी तरीके के हरण के बाद जो आयु आई उसमें लग्न आयु को ऐड कर देंगे, उसे बोलेंगे हम टोटल आयु। तो टोटल आयु हो गया आपका आफ्टर ऑल हरण, क्रूरोदय और सभी तरीके के हरण को मैं आपने क्या किया, ऐड कर दिया लग्न आयु को। तो ये 67.55 ये जो आएगा सावन ईयर होगा, यात्रा नहीं है ईयर है, इसको बोलते हैं सा-, सावन ईयर। सावन ईयर एक 360 डेज का होता है, जबकि हम एक्चुअल ईयर कंसीडर करते हैं सोलर ईयर 365 डेज का होता है। तो हमारे पास आ गया 67.55 सावन ईयर्स। इसको सोलर ईयर में कन्वर्ट करेंगे, उसका तरीका क्या होता है, सावन ईयर को डेज में कन्वर्ट कर लीजिए, तो हम इसको 360 से मल्टीप्लाई करेंगे और 365 से डिवाइड कर दो, आपके पास सोलर ईयर आ जाएगा। यह आ जाएगा 66.62 ईयर्स। और 0.62 ईयर को आप मंथ और डेज में कन्वर्ट कर सकते हैं। 0.62 को आप 12 से मल्टीप्लाई करोगे तो मंथ आ जाएगा, और जो फ्रैक्शन आएगा उसको 30 से मल्टीप्लाई करने पे डेज आ जाएगा। तो इस नेटिव की 66 year 7 month 30 days age निकाल दी हमने। आपको मालूम है मिसेज इंदिरा गांधी इतनी एज पे डेथ हुई थी उनकी, तो ये करीब करीब बिल्कुल एक्यूरेट उनकी एज आ गई है यहाँ पर। तो in this way we can calculate nisarga Ayu. तो जिन भी लोगों की रिक्वेस्ट आई थी, उम्मीद है उनको समझ में आ गया होगा। अभी भी यदि आपको कोई भी डाउट है तो आप मेरे पास रिक्वेस्ट भेजिएगा, मैं अकॉर्डिंगली वीडियो की फॉर्म में दे दूंगा। वीडियो मैं इसलिए बना देता हूं कि बहुत सारे लोगों का फायदा हो जाए, जो लोग पढ़ रहे हैं और किसी भी तरीके की प्रॉब्लम है उनको समझने के अंदर। एक बार मैं समझा देते हैं कॉलेज के अंदर, इसके बाद कोई इंस्ट्रक्टर इजीली मिलता नहीं है तो फिर वो परेशान होते रहते हैं या गलत कंसेप्ट लेकर चलते रहते हैं। तो आप मेरे वीडियोस देखिएगा, आपको पूरी हेल्प मिलेगी। नमस्कार, धन्यवाद, जय श्री राम।